ये टूल आपकी हेल्प करेगा डिजाइन और प्रोटोटाइप करने में, वो भी मार्केट में जितने भी टूल अवेलेबल हैं उन सबसे भी ज्यादा फास्ट। और बेस्ट थिंग ये है कि ये टूल एब्सोल्युटली फ्री है। अगर आप freelance UI UX designer हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज की वीडियो में आपको एक ऐसा ऑसम टूल बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप बहुत ही फास्ट तरीके से आप वायर फ्रेम डिजाइन और प्रोटोटाइपिंग कर सकते हैं। और अगर आप प्रोडक्ट मैनेजर हैं जो कि एक पार्ट है प्रोडक्ट डेवलपमेंट टीम की, तो भी ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस टूल की हेल्प से आप बहुत जल्दी किसी के साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं, अपनी टीम में इजीली कोलैबोरेशन कर सकते हैं, अपने डिजाइन को डेवलपर हैंड ऑफ के लिए बहुत ईजिली दे सकते हैं और डेवलपर भी बहुत फास्ट तरीके से इस डिजाइन की हेल्प से कोड निकाल सकता है, चाहे वो एंड्रॉइड हो, आईओएस हो, चाहे वो वेब हो। तो जिस टूल की मैं बात कर रहा हूं उसका नाम है Mockplus RP and Mockplus Cloud, और ये ऐसा प्रोटोटाइपिंग टूल है जो कि स्पेशली डिजाइंड है for UI UX designer and product managers. तो सबसे पहले Mockplus RP की बात कर लेते हैं। तो अगर आप एक FREELANCER या फिर इंडिविजुअल डिजाइनर हैं जिनको कोलैबोरेशन की जरूरत नहीं है, कोलैबोरेट करने की जरूरत नहीं है, बस अपने पर्सनल यूज के लिए डिजाइन और प्रोटोटाइप करना है, तो ये टूल आपकी बहुत अच्छे से हेल्प करेगा बहुत फास्टर डिजाइन बनाने के लिए, क्योंकि इस टूल के अंदर बहुत सारे easy to use no no coding और pre made drag and drop templates हैं जिसको यूज करके आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके इजीली अपना डिजाइन और प्रोटोटाइप तैयार कर सकते हैं। इनके पास बहुत सारी लाइब्रेरी है जिसमें प्री बिल्ट कंपोनेंट्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात है ड्रैग एंड ड्रॉप है तो आप फास्टली अपने डिजाइन को तैयार कर सकते हैं और उसे प्रोटोटाइपिंग भी कर सकते हैं। उसके बाद इनके पास ऑलरेडी बहुत सारे कंपोनेंट लाइब्रेरी हैं जिसके अंदर ऑलरेडी प्री डिजाइंड एलिमेंट्स हैं जो कि आपको कहीं नहीं मिलते हैं। आप इनको यूज कर सकते हैं अपने डिजाइन्स को फास्ट वे में बनाने के लिए, जैसे कि आपको बटन्स, फॉर्म्स और नेविगेशन बार वगैरह मिल जाएंगे। 500 प्लस फ्री टेम्पलेट्स हैं जिसकी मदद से आप इजीली अपने डिजाइन्स को रेडी कर सकते हैं प्रोटोटाइप में। आप इसके अंदर सिर्फ डिजाइन्स नहीं बल्कि एनिमेशन, ट्रांजिशन और इंटरेक्शन भी ऐड कर सकते हैं ताकि आपका जो डिजाइन है, जो प्रोटोटाइप है, वो बहुत ही रियलिस्टिक, बहुत ही इंगेजिंग लगे। और सबसे खास बात, इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस के प्रीव्यू ऑलरेडी अवेलेबल हैं, तो आप किसी भी डिवाइस के लिए टेस्ट कर सकते हो अपने प्रोटोटाइप को बड़े ही ईजिली एंड बहुत ही फास्ट वे में। और अगर एक्सपोर्टिंग की बात कर लें तो आराम से आप प्रोटोटाइप को एज ए इमेज, पीडीएफ और एचटीएमएल एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो आपको मैं दिखाता हूं कि कैसे आप इसमें डिजाइन्स बना सकते हैं आपको क्विकली अपनी स्क्रीन के ऊपर। तो आपने देख लिया Mockplus RP कितना यूजफुल है, कितना फास्ट है आपको डिजाइन और प्रोटोटाइप करने में। नाउ अब हम बात कर लेते हैं Mockplus Cloud की, जो कि एक कोलैबोरेशन प्लेटफॉर्म है जिसमें आप सारे डिजाइन स्टोर कर सकते हैं और अपने टीम मेंबर्स के साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं, रियल टाइम में कमेंट्स दे सकते हैं, रिव्यू दे सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं। उसके अलावा जब आप डेवलपमेंट में आ जाओगे, डेवलपमेंट फेज के अंदर, तो आप उसे अपने डेवलपर को हैंड ऑफ कर सकते हो, जो कि डेवलपर बड़ी ईजिली वहाँ पे हर एक डिज़ाइन को इंस्पेक्ट कर सकता है और उसका कोड निकाल सकता है, चाहे वो एंड्रॉयड हो, आईओएस हो, चाहे वो वेब हो, किसी भी प्लेटफॉर्म के लिए। तो ये है ना बहुत कमाल की चीज। तो बात यह है कि Mockplus RP और Mockplus Cloud दोनों सेपरेट हैं। अगर आप इंडिविजुअल FREELANCER हो या UI UX designer हो जिनको सिर्फ डिजाइन से मतलब है, डिजाइन करना है, तो आप इसे फ्री में यूज़ कर सकते हैं Mockplus आरपी को। बट अगर आप टीम का पार्ट हैं जहाँ पे आपको कोलैबोरेट करना है दूसरे लोगों के साथ, दूसरे टीम मेंबर के साथ, then you should try Mockplus Cloud. So Mockplus Cloud is best for product design team to speed up the whole product design process from prototyping to design and developer hand off. Now मैं आप, आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और यहाँ पे आपको कुछ एक्साइटिंग फीचर दिखाता हूँ Mockplus Cloud के। तो खास बात यह है कि इसके अंदर क्लाउड स्टोरेज है, तो आप यहाँ पे अपने डिजाइन को सेव और एक्सेस कर सकते हो कहीं से भी, क्योंकि क्लाउड बेस्ड प्लेटफॉर्म है और बहुत ही सिक्योर है। और इसके साथ साथ आप इंटीग्रेट भी कर सकते हो इसको स्केच, figma, एक्जॉर, फोटोशॉप और भी बहुत सारे टूल्स के साथ। तो क्या कर सकते हो आप, आपके अदर डिजाइन टूल्स जो भी हैं उनको यूज करके अगर आपके पास डिजाइन है वो इसके अंदर आप इंपोर्ट करके आप कोलैबोरेट कर सकते हैं। तो मान लो आपने figma के अंदर डिजाइन बनाया ना, उसको आप इसके अंदर ईजिली अपलोड करके यहाँ पे भी आप एडिट कर सकते हैं बिल्कुल अच्छे से और कोलैबोरेट कर सकते हैं अपने टीम मेंबर के साथ। इसके अलावा आप इसके सेंट्रलाइज्ड डिजाइन हब को यूज करके हर तरह के डिजाइन को स्टोर कर सकते हैं ताकि आप एक ही, एक ही जगह से एक्सेस कर सकें। इसी के अंदर आप रिव्यू कर सकते हैं चेंजेस वगैरह और डिस्कशन कर सकते हैं बिल्कुल रियल टाइम के अंदर, और एफिशिएंटली आप हैंड ऑफ कर सकते हैं डेवलपर को ताकि वो ऑटोमेटिकली स्पेक्स निकाल सके, एसेट और कोड स्निपेट निकाल सके डेवलपमेंट के लिए। वर्जन कंट्रोल आपको इसके अंदर मिल जाएगा, जिसके हेल्प से आप सारे चेंजेस को ट्रैक कर सकते हैं और रिवर्ट कर सकते हैं प्रीवियस वर्जन में। बाकी सबसे खास बात जो कि और टूल्स के अंदर नहीं मिलती, जो जैसे कि figma, एडोब एक्सडी वगैरह में, वो है इसका टास्क मैनेजमेंट। तो इसके अंदर आप इजीली किसी भी टास्क को किसी भी टीम मेंबर को असाइन कर सकते हैं ताकि आपका प्रोजेक्ट बहुत इजीली टाइम पे कंप्लीट हो जाए। तो कुछ फीचर्स थे Mockplus Cloud के। तो अभी फिर से मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, अगर आपको डिजाइन और डिजाइन ही बनाना है और आप फ्रीलांस UI UX designer हैं या फिर आप इंडिविजुअल डिजाइनर हैं तो आपको Mockplus RP use करना चाहिए। और अगर आप टीम का पार्ट हैं या आप टीम के साथ कोलैबोरेट करना चाहते हैं तो वहां पे आपको काम आ जाता है Mockplus RP and Mockplus Cloud. तो Mockplus Cloud की हेल्प से आप किसी को भी बुला सकते हैं अपनी टीम में और उनके साथ मिलकर डिजाइन कर सकते हैं, डेवलपमेंट के लिए भी ईजिली दे सकते हैं। तो Mockplus RP और Mockplus Cloud की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, जाओ चेकआउट करो और स्टार्ट करो इसे यूज करना बिल्कुल फ्री में।